और अब फटाफर एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पार कश्मीर से प्यार करता है विपक्ष लगातार इस मुद्धे पर प्रधान मंत्री से अपनी चुपी तोड़ने की मांग करता रहा है लेकिन प्रधान मंत्री ने एक बार खिर सदन के भीतर बोलने की बजाए एक रैली में ये बात कही है मद्धे प्रधेश में भारत छोडो आंदोलन के 75 साल के कारिक्रम सुरू करते हुए चंद्र सेखर आजाग के गाउं भाबरा में देश की बात करते हुए प्रधान मंत्री ने कश्मीर का भी जिक्र जिया था उन्होंने कहा कि मुठी भर लोग कश्मीर को नुकसान पहुँचा रहे हैं संबंदों में बढ़ते तनाफ की बीच भारत में पाकिसानी उचायुक्त अब्दुल बासित को तलब किया और कश्मीर में सीमा पार आतंगवाद को पाकिस्तान दुवारा लगातार समर्थन दिये जाने पर एक कत्षोड दिमार्श जारी किया इसने घाटी में आशांती को बढ़ावा दिया है विदेश सचीव एश जैशंकर ने बासित को अपने साउथ ब्लॉक कारले में बुलाया और मुद्दे पर जोरदार विरोध दर्च कराया क्योंकि उन्होंने लशकर के आतंगवादी और पाकिस्तानी नाग्रिक बहादुर अली का विशेश तोर पर उलिख दिया जिसे हाल में एक मुठ भेड के दोरान उत्तर कश्मी से पकड़ा गया था विदेश मंत्राले के प्रवक्ता विकार स्वरूप ने कहा जेशंकर ने पाकिस्तानी उचायुक्स को बिलाया और पाकिस्तान से लगाता चल रहे सीमा पर आतंगवाद पर सब्सदी मार्श ज़ारी किया मुंबई पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में धन प्रचारक जाके नाइक पर आतंगवाद का समर्थ हक होने का आरोप लगाया है साथ ही उसके संगत्खन इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर धन परिवर्तन कराने सहे अन्य गैर कानूनी गतिवी धियों में श्रामिल होने का आरोप लगाया है बही फाउंडेशन इन आरोपों को सिरे सिखा रिच किया है यह रिपोर्ट मुंबई पुलिस आयुद गत्ता पच्सल घीकर ने महराश्टो के मुख्यमांती डेविद में पर नवस को सौपी है धाका हमले शामिल आतंखियों के जाकिर के भाशन से प्रभावित होने की खबर आई थी फुलिस ने 71 पन्नों की जो जाच रिपोर्ट सौपी है इसमें कहा गया है कि जाकिर आतंवा और जिहाद के नाम पर हिंसा को उचित थेराता है उसके संगठन इस्लामिक विसर्च पांडेशन से प्रभावित होकर का यूवक आई एस में शामिल हुए है सात्म जाकिर का संगठन धर्मातरन को बढ़ावा देता है चेन्नाई रेल्वी स्टेशन पर कल सुभा एक अलग ही नजारा देखने को मिला स्लेम चेन्नाई एक्सप्रेस जब सुभा स्टेशन पहुंची तो इसके एक डब्बे की छट पर बड़ा सा छेट था चेन्न के इस डिब्बे में नोट की गड़ियों से भरे करीब 200 बक से थे जिसे रिजर्व बैंक में जमा कराना था जाज के बाद चला कि पश्टिम तमिलनाडू के स्लेम से चन्नाई के लिए चले इस ट्रेम में रखे करीब 340 कड़ो रुपाय में 5 कड़ोर गायब थे वेल्वे पुलिस के वरिष्ट अभिकारी एम रामा सुबर्माणी ने कहा कि हमें कुछूर सुराग मिले हैं जो की अभी जाहिन नहीं किये जा सकते नोटों की गिंती की जा रही है जिसके बाद भी हम पक्के तौर पर वता पाएंगे कि कुल कितने रुपाय गायब है संभवत पाँच कड़ो रुपाय के करीब चोरी हों है मुंबई के प्रसिद हीरा नंदानी अस्पताल के पांच डॉक्टरों को गिरुफार किया गया है इन डॉक्टरों पर किड्मी चोरी रैक्टिट में सामिल होने का रुप है इन डॉक्टरों में अस्पताल का CEO भी शामिल है पवई पुलिस खाने में डॉक्टरों के खिलाफ अंग प्रतियरुपन अधिमियम 1994 के तहट मामला दर्च किया गया है बताया जा रहा है कि ये पहला मौका है जब इतने बड़े किसी अस्पताल में ऐसा कोई मामला सामने आया है अस्पताल के ट्वस्की निरंजन घीराननदानी ने इस घचना को दुख़त बताया है और कहा है कि ये मामला उनके लिए चौफाने वाला है प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना को लेकर दिहार सरकार और केंड़ सरकार आमने सामने हैं बिहार ने प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना लागू नहीं हो पा रही है मुख्यमंत्य नितिश्कुमान ने योजना पर कड़ी आपती चताई है उनकी आपती इस बात को लेकर है कि हर राज्यों के लिए बीमा की प्रीमियर दर अलग अलग रखी गई है इस योजना में राज्यों और केंद्र को पचास-पचास अंचदान राशी देना है ऐसे ने इस योजना का नाम प्रधान मंतरी फसल बीमा ही क्यों होना चाहिए बिहार सरकार का मानना है कि सभी राज्यों में बीमा के प्रीमियर दर में एक रूपता होनी चाहिए और इस योजना का 90% खर्च केंद्र को वर्फन करना चाहिए केंद्र और राज्य के इस जगडे में टीस रहे हैं बिहार के किसान रधान मंतरी फसल बीमा की नई योजना के तहट 15 अगस्त तक राज्य सरकार को बीमा कमपनियों का चयन कर लेना है लेकिन बिहार सरकार इस योजना की वेवस्था को लेकर इस अख़ाल उठा रही है पीम नरेंद्र मोधी ने कल हुई संसदीय दल की बैठक में अपने सानसदों की क्लास ले पीम ने इस बैठक में सानसदों को फून कर कम बात करने को कहा पियम ने सांसदों से कहा कि आप सभी बहुत काम करते हैं लेकिन एक बार आप मोबाइल फोन पर दिन भर में जितनी बात करते हैं उसका डाटा निकाल लिजे फिर दिन भर में फोन पर बात करने में 25 पतिशत की कटोफी कर दीजे उसके बाद आप अपने कामों को समय से पूरा कर दिया करेंगे इसे आपकी उर्जब ही बचेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिल सकेंगे पिया मोडी ने मीटिंग में अपने सांसदों से उनके शेत्र ने किये गए काम की सरकार की योजनाओं से उनके शेत्र की जनता को कितना लाब मिला है उसकी रिपोर्ट जमा कराने के लिए कहा गया है क्या महीला सुरक्षा और दिल्ली की कानून विवस्था को लेकर केजरिवाल सरकार गंभी नहीं है ये सवाल इसलिए क्योंकि एक आटी आई के जवाब में मुख्यमंत्री के कारले ने जो जवाब दिया है वो चौकाने वाला है CMO ने बताया है कि फरवरी 2015 से लेकर जून 2016 तक महीला सुरक्षा और कानून विवस्था को लेकर कोई भैठक हुई या नहीं इसकी कोई जानकारी विभाग के पास नहीं है दरसत बीजेपी के प्रवक्ता हरीश खुराना ने आटी आई के जरिये महीला सुरक्षा और दिल्ली की कानून विवस्था को लेकर केजरिवाल सरकार से सवाल पूछा था उन्होंने आटी आई के जरीए केजरिवाल सरकार से 14 फरवरी 2015 से लेकर 9 जून 2016 तक की अवधी के बारे में जानकारी मांग जिती इसने पूछा गया था कि इन मुद्दों को लेकर सरकार में कितनी बार LG नजीर जंग दिल्ली के पुलिस कमिशनर और ग्रीह मंत्राले से बैठट की आटी आई के जवाब में कहा गया कि दिल्ली सरकार के पास इस बारे में कोई भी व्योरा उपलब नहीं है पाकी की योजना है कि यूपी से आने वाले मोधी सरकार में हर मंत्री को निश्वाने पर रखा जाएगा इसके लिए पहले उनके लोगसभा शेत्रों में जन संपर्थ अप्यान चलाए जाएगा जिसके बाद रोट शो के जाएंगे कांग्रेस ने तैक किया है कि इस दौरान मंत्री जी ने अपनी मंत्राले में क्या काम किया और अपने लोगसभा शेत्र के लिए क्या किया इन सवालों की परताल कर रैली के जरिये वस्तुष्टी आम जनता के सामें रखी जाएगी फुल मिलाकर यूपी से आने वाले पीम और उनके मंत्रियों को उनके इती आलाके में नाकारा साबित करने की कोशिश होगी गाली कार्ड के बाद बीएस्पी सुप्रीम मायावती ने यूपी विधान सभा चनाफ के लिए अपनी रणीती में बगलाव किया है सुप्रों के मुताबिक मायावती ने पिछले दो हक्ते में अगडी जाती के तीज उमीदवारों के ठिकित पाते हैं जिन नए उमीदवारों को ठिकित हुदिया गया है उनने ज्यादतर मुस्लिम हैं लखनों में मंच से बियस्पी के प्रदर्शन के दुरान जब वैसंकर के परिवार के खिलाफ गाली वाले नारे लग रहे थे तपाती के ब्रहमन और ठाकुर जाती के कुछ मेताओं ने इसका विरोध किया था और ये बात मायावती को भी ये बात बताई गई थी बियस्पी सूत्रों के मुताबिक स्वाती सिंग विवार के बाद मायावती का अगरी जातियों से मोग अंग हुआ है और उन्होंने अपने जातिय समिकरन से ब्रहमनों को दूर रखने का पैसला किया है स्पैनिश टेलगो ट्रेन के अब तक हुए ट्राइल से रेल मंतराले संतुष्ट है लेकिन रेल बोर्ट का किना है कि टेलगो को मजूदा रुष्वरूप में कतरी नहीं चलाया जा सकता है इसके डिबोग कीच और हाई धाट की अट्रैक के फिसाप से नहीं है इसके अलावा इस बात को लेकर भी संसे है कि टेलगो स्टीट के लिहाज से एक थड़ी उतरने के बाद भी मैदान मार रुपाएगी या नहीं रेल मंतराले का कहना है कि उनके पास सिंगल पार्टी को बिना टेंडर कोई ओर्डर देने का नियम नहीं है लहाजा अगर ऐसा होता भी है तो हमें अपने जरूरतों के अनुरूप टेंडर सभी कंपनियों के लिए ओपन करने होंगे हाल फिलहाल में इसकी कोई जरूरत में ही दिख रही है टेलगो टेंड को लेकर रेल मंतराले जिस तरहा से गुलाती मार रहा है उसे सीधा संकेत यही मिल रहा है कि टेलगो के ट्रायल्ट की आख रहने के बावजूद सरकार फैसला लेने में शिटक रही है सौदी अरब में हजारों की तादाग में फशे भारतियों और उनके परिजनों के लिए एक अच्छी ख़बर है सौदी के सुल्तान सल्मा निभारतियों मजदूरों के बकाय को लेकर करे निर्देश जारी की है यही नहीं इसके साथ ही उन्हें मदद के लिए करीज 178 करोर रुपाई की धन्राशी भी निर्दार की है सौOULDी के सुल्टान सलमान भार्टी मलदूरों के बकाय लेकर जालिम्ह देश में कहा जब तक प्रवासी मलदूरों का बकाया नहीं दिया जाता तब तक सरकार के साथ जोड़े कमपनियों को कोई सरकारी जुबता नहीं होगा विदेश मंत्री शिश्मा सुराज के हस्तशेप और राज्यमंत्री वीके सिंग के साउधी दौरे के दौरांग में बादशीत के बाद भी तिंग सल्मान भाक्षियों की मदद के लिए आगया हैं भारत को दक्षिन चीन सागर विवाद में अनावश्यक तोर पर उलजने से बचना चाहिए ताकि चीन के विदेश मंत्री वांग ली के नई दिल्ली के दौरे के समय ये दोरो जैशों के दिपक्से रिष्टे को प्रभावित करने वाला एक और कारत न वने चीन के एक सरकारी बैनिक ने कल ये टिपनी की चीन और भारत के बीच पहले से सीमा खुले का विवाद है अखबार में छपे रिपोर्ट के मिताबिक भारत वांग के दौरे के समय दक्सिन चीन सागर के मुद्डे पर चीन के साथ अनावश्यक विवाद में समभवत नहीं पढ़ना चाहेंगे अगर वे आर्ठिक सायोग के लिए एक अच्छा माहौल बनाने का इच्छुक है तो वे इस विवाद में नहीं पढ़ेगा अखबार ने कहा कि भारत के साथ आग्ठिक सायोग में भारत में बने उत्पादो काचीन में निर्यात होने पर उस पासीमा सुल्ख को कम करना सामिल होगा रियो अलम्पिक में आतम की हमले का खत्रा लगातार मंटरा रहा है अलम्पिक पार्क में कवरेज के लिए जा रहे पत्रकारों की बस पर रियो में एक हमलावर नेख फाइरिंग कर थी बस ने दो गोली अमारी गई गोली बारी में बस की विंडो का काच तूट कर दो यात्रियों को लग गया जिसे उन्हें मामुली खरोच आई पुलिस निस्थानिया गैंट के बदमाश पर फाइरिंग की अर्षन का जटाई है ये बस बास्केट बॉल स्टेडियम से उलम्पिक के मुट्स हल की ओर जा रही है रियो उलम्पिक की शुरुआत से ही इस तरह की खटना हो रही है पुलिस हमलावरों की तलाश में जुट गई है भारत वेसंडीज के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मैक्स के पहले दिन वेसंडीज के गेंदबाजों की जरबरदस्ट गेंदबाजी के आगे तीम इंदिया के टॉप ओर्डर में सरेंदर कर दिया भारत के चार विकेट मेह 87 रन पर ही गिर गए इस मुकाबले में वेसंडीज ने टॉप जीत का टीम इंदिया को पहले बलेबाजी के लिए उकारा जब एक छोल से टीम इंदिया के बलेबाज पेविलियन लॉक्स रहे थे पहले टेस्ट मैच में सतक जड़ने वाले और अश्टिन 75 रन बनाकर प्रिस पर जते हुई हैं और रुधिमान साहा 46 के स्पोर पर खेल रहे हैं खेंद्र मंत्री बाबुल सुपरियो और उनकी एर होस्टिस गर्ल्स इन रचना स्वर्मा कर दिल्ली के एक पांच सितारा होटेल में साभी के बंधन में बंधाए इस शाधी में शाक्षी बंधे प्रधान मंति नरिंद मोडी के साथ साथ बीजेपी से लार्पिस न अडवानी बीजेपी अध्यक्स अमिशाख सुंद्र मंत्री अनंत तुमार और जिटेंडर सेंटी मोचे बाबुल सुप्रियों को साभी की वधाई देने के लिए कॉंग्रेस के मासाचीफ दिग्विजे सेंग, सशी थरुट, सिंगर, दोस्ट, सान और अनु मलिक के अलावा कई बड़ी नामी हस्तियां की समारों में मौजूद रही इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही, ताज अतरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेटो टीवी से, नमस्कार